साथियों नमस्कार। हरियाणा के प्राइवेट स्कूलों में चिराग स्कीम के तहत फ्री एडमिशन शुरू हो चुके हैं। इस वीडियो में जानिए आवेदन की प्रक्रिया, अंतिम तिथि व संपूर्ण डिटेल। मौलिक शिक्षा निदेशालय द्वारा जारी पत्र में कुल सत्रह नियम बताए गए हैं, जो आपको फॉर्म भरने से पहले जानना बहुत ज़रूरी है। आइए जानते हैं क्या है वे नियम। पहला नियम है, उक्त योजना कक्षा चार से बारह तक लागू होगी, यानी कक्षा तीन तक के दाखिले इसमें नहीं होंगे अभी। दूसरा है, इस स्कीम के तहत केवल वही छात्र पात्र होंगे जिन्होंने गत शैक्षणिक वर्ष में अपनी शिक्षा सरकारी विद्यालय से प्राप्त की हो या उत्तीर्ण की हो, यानी दो हज़ार तेईस चौबीस में बच्चा सरकारी स्कूल में ही होना चाहिए, वही चिराग योजना के लिए पात्र है। तीसरा नियम है, दाखिले के लिए वर्तमान खंड जिसमें वे पढ़ रहे हैं उसी खंड के मान्यता प्राप्त निजी विद्यालयों में उपलब्ध सीटों पर दाखिले के लिए पात्र होंगे, यानी हम अपने ब्लॉक से बाहर फार्म नहीं भर सकेंगे। ब्लॉक के अंदर पॉइंट नंबर चार में आया है, सहमत मान्यता प्राप्त निजी विद्यालयों की कक्षा अनुसार घोषित सीटों का विवरण विभागीय वेबसाइट पर दर्शाया जाएगा, यानी जो जो स्कूल चिराग योजना के तहत दाखिला देने के लिए सहमत हैं उनका विवरण पोर्टल पर है। इसके विवरण के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिस्ट देख सकते हैं। नियम नंबर पाँच है, सभी सहमत मान्यता प्राप्त निजी विद्यालय कक्षा अनुसार घोषित सीटों की जानकारी अपने विद्यालय के नोटिस बोर्ड पर प्रदर्शित करेंगे, यानी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लिस्ट देखने के बाद जब विद्यालय विजिट करेंगे तो वहाँ पर आपको कक्षा अनुसार वैकेंट सीटों का ब्यौरा मिल जाएगा, यानी खाली सीटों का पता चल जाएगा। नियम नंबर छः है, अभिभावक या छात्र सहमत मान्यता प्राप्त निजी विद्यालयों में दिनांक दो चार से दस चार चौबीस तक आवेदन कर सकते हैं, यानी दस अप्रैल इसकी लास्ट डेट है। नियम नंबर सात है, जिन विद्यालयों में सीटों से ज़्यादा आवेदन प्राप्त होते हैं तो उस स्थिति में दिनांक बारह अप्रैल 2024 को लॉटरी ड्रा अभिभावकों की उपस्थिति में निकाला जाएगा, यानी सीट कम है और आवेदन ज़्यादा है तो लॉटरी द्वारा ड्रा निकाला जाएगा। आठवां है, मान्यता प्राप्त निजी विद्यालय दिनांक तेरह चार से पच्चीस चार तक दाखिले की प्रक्रिया संपन्न करेंगे तथा सफल छात्रों की सूची विद्यालय के नोटिस बोर्ड पर दर्शाएंगे। ये विद्यालय का काम है, आप 25 तारीख तक अपनी लिस्ट देख सकते हैं।
नौ, नियम नंबर नौ है, लॉटरी ड्रा के पश्चात मुख्य सूची में सफल छात्रों द्वारा निर्धारित तिथि तक दाखिला न लेने पर रिक्त सीटों पर प्रतीक्षा सूची के दाखिले दिनांक छब्बीस चार से तीस चार तक किए जाएंगे। यानी पच्चीस तक यदि बच्चा दाखिला नहीं लेता है तो उसकी सीट को खाली मानकर वेटिंग वाले को वहाँ एडमिशन दिया जाएगा। इसके लिए छब्बीस से तीस तारीख तक रहेगी। नियम नंबर दस है, ये आपके काम का नहीं है अभिभावकों का, ये तो ऑफिस का काम है। ग्यारह नंबर पर है आपके लिए मुख्य बात, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के छात्रों की अभिभावकों की आय एक लाख अस्सी हज़ार रुपये या इससे कम होनी चाहिए और वह आय परिवार पहचान पत्र यानी फैमिली आईडी में सत्यापित होनी चाहिए, अर्थात वेरीफाइड होनी चाहिए, तभी इसके लिए आवेदन किया जा सकता है। बारह नंबर है, जिस विद्यालय में हम अपना फार्म देंगे वहाँ से अपनी पावती अवश्य प्राप्त करें, यानी जो फार्म के नीचे रिसीट दिए गए दी गई है वो स्कूल के इंचार्ज या क्लर्क से प्राप्त कर लें। वे सफल छात्र यानी जिनका एडमिशन हो चुका है सरकारी विद्यालय से एसएलसी यानी स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट यानी स्कूल छोड़ने का प्रमाण पत्र आवेदन तिथि के पश्चात ले लें और अगले स्कूल में उसको सबमिट करवा दें। नंबर चौदह है, दाखिले के लिए फैमिली आईडी यानी परिवार पहचान पत्र होना बहुत ज़रूरी है। पंद्रह नंबर है, फीस प्रतिपूर्ति राशि के लिए वही विद्यालय पात्र होंगे जिनके द्वारा फार्म छः में, ये भी विद्यालय का काम है, आपका काम नहीं है। सोलह नंबर, विद्यालयों द्वारा दाखिल होने पर छात्रों का डाटा एमआईएस पोर्टल पर अपडेट करना है दो दिन के अंदर, ये भी विद्यालय का काम है। नियम नंबर सत्रह है, विद्यालयों द्वारा दाखिल होने वाले छात्रों की सूचना निदेशक सेकेंडरी मौलिक शिक्षा विभाग एक सप्ताह के अंदर, ये भी विद्यालय का काम है, आपका काम नहीं है। अब आपका काम शुरू होता है फार्म भरने का, उसके लिए देखिए अगली वीडियो। धन्यवाद।